Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ANTIVIRAL DRUGS के बारे में कि जो अलग-अलग वायरस के कारण होने वाले इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। तो जानेंगे आज के VIDEO LECTURE में कि कौन सी ऐसी एंटीवायरल दवाइयाँ है कि जो स्पेशली वायरस के कारण होने वाले इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक, वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्शन की, जहाँ पे आप अलग-अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को देख पाएंगे, वो भी हिंदी में अच्छे से, अ, पिक्चर क्वालिटी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्शन। क्या आप समझते हैं ANTIVIRAL DRUGS के बारे में? तो ANTIVIRAL DRUGS मतलब कि ऐसी दवाई है कि जो वायरस के कारण होने वाले इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है कि जब भी ये वायरस आपकी बॉडी के अंदर एंटर होता है तो वो क्या करता है, वो अपनी, अ, मल्टीपल कॉपीज़ बनाना शुरू करता है कि जिसको हम वायरस का रेप्लिकेशन कहते हैं। और जब ये वायरस काफ़ी, अ, फैल जाता है आपकी बॉडी के अंदर, अपनी बहुत सारी कॉपीज़ बना लेता है, तो उसके कारण जो इन्फेक्शन होता है कि जिसको हम कहते हैं कि वायरस के कारण होने वाला इन्फेक्शन, की जो ऐसा इन्फेक्शन होता है कि बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट करता है कि जैसे कोई, अ, हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं, हार्मफुल फूग होती है, वो इन्फेक्शन करते हैं। उसी तरह से वायरस भी एक, अ, हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म की कैटेगरी में आता है कि जो बहुत सारी बीमारियों के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो सीखते हैं कि कौन से अलग-अलग क्लास के ANTIVIRAL DRUGS होते हैं। तो ANTIVIRAL DRUGS जो है वो अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड होती है, जिसको क्लासिफिकेशन कहा जाता है। तो सबसे पहले है और वो है एंटी हर्पिस वायरस ड्रग्स होती है। सेकंड एंटी रेट्रोवायरस करके ANTIVIRAL DRUGS आती है, anti influenza virus, anti H I V और, और नॉन सिलेक्टिव ANTIVIRAL DRUGS जैसे अलग-अलग उसके जो है वो क्लास पढ़ते हैं। तो शुरुआत करते हैं anti herpes virus, अ, ANTIVIRAL DRUG से। तो इसमें एग्जाम्पल जो है वो है आइडॉक्सीरिडीन करके मेडिकेशन है, फिर ऑसाइक्लोविर है, अ, वालासाइक्लोविर करके आती है मेडिकेशन, फिर फेमसाइक्लोविर है, गैनसाइक्लोविर है और, अ, फॉस्कारनेट। तो यहाँ पे जो बाजू में आप डायग्राम्स देख रहे हैं, ऐसे इन्फेक्शंस होते हैं कि जब भी, अ, ये हर्पिस वायरस जो है वो आपको इन्फेक्टेड करता है तो, अ, स्किन के ऊपर इस तरह से जो है वो आपको देखने को मिलते हैं डेवलप हुए हुए, अ, जो ये स्ट्रक्चर्स आप देख रहे हैं ऐसे जो है वो डेवलप होते हैं आपकी स्किन के ऊपर, वो बॉडी के किसी भी पार्ट पे हो सकते हैं कि एक टाइप के ऐसे रैशेस भी बनती है और वहाँ पे आगे जाके इस तरह से दाने दाने जैसे स्किन के ऊपर इन्फेक्शन देखने को मिलता है। तो वो स्पेशली हर्पिस वायरस के कारण होता है। तो उसमें बाजू में जो हम ये मेडिसिन्स देख रहे हैं उसमें से कोई भी मेडिकेशंस जो है वो पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जाती है। किस कोई मेडिकेशन उसके टैबलेट के फॉर्म में भी होती है, कोई उसके क्रीम फॉर्म में भी होती है कि डायरेक्टली पेशेंट वो अफेक्टेड एरिया पे लगाता है और साथ में उनके इंजेक्शन फॉर्म में भी ये मेडिकेशंस अवेलेबल होते हैं। जिस तरह से पेशेंट को सूट होता है उस तरह से ये मेडिकेशन उसको जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। सेकंड हम देखें एंटी रेट्रोवायरस की जो रेट्रोवायरस के कारण होने वाले इन्फेक्शन को ठीक कर दे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे समझिए कि रेट्रोवायरस से जो इन्फेक्शन होता है तो उसके सिम्टम्स क्या होते हैं। तो इस तरह का ये जो रेट्रोवायरस होता है तो उसके इन्फेक्शन हम देखें तो जब भी ये वायरस आपके बॉडी में एंटर होता है और वो इन्फेक्शन प्रोड्यूस करता है तो पेशेंट को सबसे पहले फीवर जो होता है, मतलब कि जो बुखार आता है और साथ ही साथ ठंड लगती है, फिर आपको जो है वो एची फील होता है, मतलब कि आपको दर्द भी होता है बॉडी के अंदर, साथों साथ आपको जो है वो इचिंग वगैरह भी होती है बॉडी के अंदर, रात को पसीना जो है वो आपके बॉडी में देखने को मिलता है, रैशेस डेवलप होते हैं, गले में खारास मतलब कि सॉर थ्रोट, फिर फीलिंग टायर्ड मतलब कि आप थकान महसूस करते हैं, फिर माउथ में जो है वो अल्सर्स जैसा डेवलप हो सकते हैं और आपकी जो लिम्फ नोड है वहाँ पे जो है वो सूजन देखने को मिले। तो जब भी रेट्रोवायरस बॉडी में एंटर होता है तो ये सब सिम्टम्स जो है वो डेवलप करता है। तो इसके इलाज में जो मेडिकेशंस यूज़ होती है उसके अलग अलग क्लास है, उसमें से एक क्लास है वो है न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर। तो उसके एग्जांपल हम देखें तो जीडोवुडिन करके मेडिकेशन की जिसको शॉर्ट में ए जेड टी कहा जाता है। दूसरा है डिडानोसाइन करके है, जेल्सिटाबिन करके मेडिकेशन है, स्टावुडिन है, लेमिवुडिन है, अबेकाविर है, टेनोफोविर है एंड एंटेकाविर। तो ये सभी मेडिकेशन ऐसे कि जो एन आर टी आई एस के कैटेगरी में पड़ती है और ये भी एंटी रेट्रोवायरस कही जाती है। इसी में दूसरा क्लास पड़ता है वो है non nucleoside reverse transcriptase inhibitor के जिसको एन एन आर टी आई कहा जाता है। उसके एग्जांपल हम देखें तो वो है नेविरेपिन है, एफाविरेंस है और डेलाविर्डिन। तो ये तीन ऐसी दवाइयाँ हैं कि जो N N R T I category में पड़ती है और वो भी रेट्रोवायरस के कारण होने वाले इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए जो है वो यूज़ की जाती है। कि यहाँ पे आप जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं कि ये उसका लिपिड मेम्ब्रेन देख सकते हैं, फिर ये और रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज देख सकते हैं आप ये वायरस का, तो उसको इनहिबिट करके जो ये मेडिकेशन अपना काम करती है। फिर उसका ये जो आप प्रोटीन देख सकते हैं ट्रांसमेम्ब्रेन ग्लाइकोप्रोटीन और डॉकिंग ग्लाइकोप्रोटीन, तो ये है रेट्रोवायरस का स्ट्रक्चर और उसी के सामने ये मेडिकेशंस जो है वो इफेक्टिव साबित होती है। तीसरा कैटेगरी उसमें पड़ता है वो है प्रोटीएज इनहिबिटर्स। तो प्रोटीएज इनहिबिटर्स स्पेशली यूज़ किए जाते हैं कि जब किसी को एच I V infection होता है या फिर जो एच I V AIDS के जो हम सिम्टम्स कहते हैं कि इसके इलाज में ये मेडिकेशंस यूज़ करते हैं, जिसके एग्जांपल है रिटोनाविर करके है, इंडीनाविर है, नेल्फिनाविर है, सेक्यूनाविर है, एम्प्रीनाविर है और लोपिनाविर। तो आप पीछे आप देखो तो पीछे नाम के पीछे सभी के N A V I R आप जो है वो कॉमन देखेंगे। तो ये सब protease inhibitor specially H I V के इन्फेक्शन में जो है वो यूज़ किए जाते हैं। जब एच I V virus भी एक टाइप का रेट्रो वायरस है तो उसके इलाज में ये मेडिकेशंस पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जाती है। तीसरा क्लास है एंटी इन्फ्लुएंजा ड्रग्स की, जो इन्फ्लुएंजा के जो सिम्टम्स होते हैं कि आपको सिर दर्द जैसा फील होता है, बुखार आता है, काफ़ी थकान फील होती है, मसल में पेन होता है, जॉइंट में पेन होता है, नोजिया वॉमिटिंग होती है, कफ भी होता है और गले में खाराज, रनी नोज और ये सिम्टम्स जो वो माइल्ड नहीं होते, काफ़ी और पेशेंट को जो है वो सीवियर सिम्टम्स देखे जाते हैं और ये इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण। तो उसके इलाज में जो स्पेशली ANTIVIRAL DRUGS दी जाती है वो है ओसेल्टामिविर की, जहाँ पे उसका ये एक फेमस ब्रांड देख सकते हैं जिसका नाम है टेमीफ्लू करके, वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। दूसरा जानामिविर करके ये मेडिकेशन होती है कि जिसको, जिसका ये पाउडर आता है इन्फ्लेमेशन इनहेलेशन के लिए, कि जो आप इनहेलेशन के थ्रू यूज़ करते हैं नज़ल रूट से। फिर एमांटाडिन एंड रिमांटाडिन भी है, बट वो बहुत ही कम यूज़ होती है ड्यू टू रेजिस्टेंस, किनके रेजिस्टेंस है जिसके कारण ये बहुत कम यूज़ होती है। बट पॉपुलरली हम कहें एंटी इन्फ्लुएंजा या फिर इन्फ्लुएंजा के लिए तो ओसेल्टामिविर जो है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है और जानामिविर भी यूज़ की जाती है। अब एंटीवायरल में आगे हम कोई एक दूसरा क्लास देखें तो वो है एंटी एच I V drug की जो एच I V के इन्फेक्शन में यूज़ होती है, जो अभी हमने डिस्कस किया कि एन आर टी आईज भी यूज़ की जाती है एच I V के इन्फेक्शन के अंदर, कि जिसको न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर्स कहा जाता है, कि जो एंजाइम रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज होता है उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट करके अपना काम करती है। फिर एन एन आर टी I भी इसमें इफेक्टिव साबित होती है। फिर इंटीग्रेज इनहिबिटर भी यूज़ किए जाते हैं। उसके अलावा जो प्रोटीज इनहिबिटर्स क्लास की जो मेडिकेशन है वो भी एच I V के इन्फेक्शन में यूज़ की जाती है।
अब बात करते हैं पांचवा जो क्लास की जिसको नॉन सिलेक्टिव ANTIVIRAL DRUGS कहा जाता है, जो स्पेशली हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी के इलाज में यूज़ की जाती है, कि जिसको एंटी हेपेटाइटिस वायरस ड्रग्स भी कहा जाता है, कि जो हेपेटाइटिस बी के लिए जो यूज़ की जाती है उसमें हम एग्जाम्पल देखें तो वो है लेमिवुडिन करके है एंड एडेफोविर, डिपीवॉक्सिल और टेनोफोविर। तो ये तीन मेडिकेशंस ऐसे पॉपुलर है कि जो स्पेशली हेपेटाइटिस बी के इलाज में जो है वो यूज़ की जाती है as a anti hepatitis virus drugs. फिर जो हेपेटाइटिस सी की जो एक टाइप का लीवर में इन्फेक्शन होता है, हेपेटाइटिस जो हम जानते हैं कि किसी भी हेपेटाइटिस वायरस से इन्फेक्शन होता है वो स्पेशली आपके लीवर को डैमेज करता है। तो हेपेटाइटिस सी के लिए दो मेडिसिन के ऑप्शन है कि इंटरफेरॉन अल्फा और दूसरा रिबाविरिन। तो ये दोनों मेडिसिन हेपेटाइटिस सी के इलाज में जो है वो यूज़ की जाती है। फिर कुछ ऐसे अदर क्लास के जो मेडिकेशन की जिसकी हमने अभी डिस्कशन किया था कि जो फ्यूज़न इनहिबिटर्स होते हैं जिसमें इन्फ्लूविरटाइड करके मेडिकेशन है, C C R five receptor inhibitors में माराविरोक करके मेडिकेशन है और इंटीग्रेज इनहिबिटर्स के अंदर राल्टेग्राविर करके मेडिकेशन है। तो यह आप, आप उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशंस देख सकते हैं कि माराविरोक का ये एक फॉर्मुलेशन देख सकते हैं कि जिसको एमक्योर जो है वो डिज़ाइन करती है। फिर दूसरा आप देख सकते हैं कि राल्टेग्राविर का यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केटेड फॉर्मुलेशंस की जिसको जो वो सिप्ला जो है वो डिज़ाइन करती है उसकी आप यहाँ पे फिल्म कोटेड टैबलेट्स देख सकते हैं या फिर माराविरोक के ये जो टैबलेट्स और इन्फ्लूविरटाइड जो है वो इंजेक्शन के फॉर्म में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जिसका जो वो यहाँ पे सिंगल यूज़ वायल जो है वो आप देख सकते हैं। आगे बात करें उसके साइड इफ़ेक्ट्स की, ये जो मेडिकेशंस के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं तो एक तो कॉफ होता है पेशेंट को, फिर ड्राई माउथ, कि आपके जो माउथ के अंदर आपको ड्राइनेस जैसा फील होता है। फिर और तीसरा हम देखें तो कुछ लोगों को डायरिया मतलब कि दस्त हो जाते हैं, डिजीनेस जैसा फील करते हैं, मतलब आपको नींद आती है ऐसा फील करेंगे। और फटीग मतलब कि थकान महसूस करता है, सिर दर्द जैसा रहता है, इंसोमनिया मतलब कि आपको लेट नाइट तक नींद नहीं आती, और जॉइंट पेन होता है, जोड़ों में दर्द रहता है, मसल्स में भी दर्द रहता है, पूरी बॉडी जैसे दर्द करेगी ऐसा जो है आप फील करते हैं। नोजिया वॉमिटिंग मतलब कि जी घबराना, उल्टी होना, और कुछ केसेस में स्किन के ऊपर रैशेस डेवलप होते हैं और ये मेडिकेशंस के बाद आपके बॉडी में जो है वो वीकनेस मतलब कि थकान जैसा आप फील करते हैं। आप ऐसा फील करते हैं कि आपको काफ़ी थकान फील हो रही है, काफ़ी कमजोरी जैसा जो है आप फील करते हैं कि जब भी ANTIVIRAL मेडिकेशंस आप यूज़ करते हैं।
तो हमारे सेकंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन के, जहाँ पे आप अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छे से देख पाएंगे, वो भी हिंदी में उनकी अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन। तो सीखे मेडिसिन कोर्स के अंदर अलग अलग बीमारियों के बारे में और अलग उनके उपचार के बारे में, कौन किससे दवाइयाँ यूज़ होती है, उनके use, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में वो भी सीखे सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप पर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, या फिर 9016312020 पर आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अभी डाउनलोड करें हमारा ऐप और सेकंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.